रे सुन लो जै कोई छोरी सुनती हो अपने बाप की इज़त में रे रे माटी करण के सपने बुनती हो रे सुन लो जै कोई छोरी सुनती हो अपने बाप की इज़त रे रे माटी करण के सपने बुनती हो अपने बाप की पगड़ी कहते दाग ना लगई हो रहे इतने मेने क्यों कर सालू मेरे तो जद सबर आओगा जो तरह चोरा मढ़ जागा नमस्ते जी आज हम आपको मेरी यानि कि आपकी सोनब मैम की एक वीडियो दिखाने जा रहे हैं जिसमें वो बच्चों को हर्यानवी लेंग्वीज के अंदर कुछ समझाने की कोशिस कर रही है बिटा आप सभी को हम बार बार यही समझाते हैं चाहे लड़का हो या लड़की हो कि आपकी पढ़ाई से भी पहले आपका वेवार है आपका चरित्र है और यदि आपकी चरित्र पर कहीं दाग लगता है आप गलत रापर चल पढ़ते हो तो बिटा आपका करियर आपका जिन्दगी तो बरबाद होता ही है साथी आपकी माता पिता भी जीते जी मर जाते हैं मैं पूछती हूँ आपको जानता ही को ने आपकी गाउं में शहर में सब आपको आपके माता पिता के नाम से जानते हैं तो आपके दवारा उठाया गया कोई भी गलत कदम आपकी कोई भी गलत हरकत उसकी सारी सजा आपके माता-पिता, आपके भाई-भेन आपकी पूरी परिवार को मिलती है और ना जाने कितनी पीडियों तक वो दाग चलता रहता है जैसे ही शद्धा वाला केस इसके बारे में तो आपको पताई होगा न कि वो लड़की बिना विवा के अपने माता-पिता की अनुमती के बिना उनकी मर्जी के खिलाफ वो उस लड़के के साथ रहने लगी और उसके बाद उसका परिणाम क्या हुआ? पैतिस टुकडो में उसे काट कर फ्रीज में रख दिया गया पिता अपने माता-पिता से जादा भरोसा हमें कभी भी किसी पर भी नहीं करना चाहिए और अपने माता-पिता को रुला कर तो हम कभी खुश रहे ही नहीं सकते आज की इस वीडियो में आपको एक सची घटना बताई जाएगी कि जब एक बेटी ने गलत कदम उठाया उसके पस्चात उसके पिता को इस समाज में किन-किन परिस्थितियों का सामना करना पड़ा कितने दुखों से उसे गुजरना पड़ा पिसमूरी कहानी को सुनने के बाद इस विशह में आपकी क्यार राय है हमें कमेंट करके जरूर बदाईए और आगे आने वाले इस तरह की और भी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीचे रहे पैरा में रूलगी पगड़ी और इज़त तार तार होगी आज एक बाप अपनी बेटी तया हार गया अपनी इज़त गैला खुबात कर रहा से ताउ सुर्ता आज पंचायत कर रहा से ताउ सुर्ता आज पंचायत कर रहा से थाई मानसा तैबरी है और खाट वी चर्चाकर रीश है खड़ाओके इक पंचाती बोला और इस पंचाती रोडे का राज खोला ताउ सुर्ता की छोरी राम खड़ गेला वाज गी और मारे सारे गाउं की इज़त लाज गई पंचायत में खुसर खुसर माज गी, सारा की खड़गे बन दी नाड आल गी पंचायत में खुसर खुसर चाल गी, सारा की खड़गी बन दी नाड हाल पडी एक बोला रे फिर इसमें एक ले रंपरगा के खोट से ताड़ी एक आत्यकोनी वाजती इसमें दोनवा की खोट से ताड़ी एक आत्यकोनी वाजती इसमें दोनवा की खोट से फिर दूसरा बोला तैफिर दोनवा ने मज़े चखा दो गाउं के रिस्ते के उसे दोनवा ने बता दो फिर एक और खड़ा हो लिया सर पर तैतार के तो लिया बोला रे दोनवा ने मारे पाच्छे कुड़ सा सुखो जागा एक ला छोरा है रामभड माबाप के दुखो जागा सुखता बोला फिर एक ला से तो मन्ने के आठ है लागे से छोरे इसमें तेरे भी कोई साथ गाठ से छोरा बोला ताउ साथ गाठ तो तरी छोरी करगी तरी खड़गार मुच्छा ने तरी छाथ में दरगी तु जद नहीं बोला तु जद नहीं बोला तु जद रमभड याए बढ़ाया तुरी छोरी है गाउं की गाउं ने पड़कार बढ़ाया ताउ सुखते का मुझ लाल हो गया और पंचायत में बवाल हो गया सब लोग एक दूसरे की आठा में देख के आसे थे और बात बात पर उंगारे बर बर के खासे थे ताउ सुर्ता उन सब की हरकता में खूप पचाने था और एक एक की युकात में अच्छी तरी आते जाने था रहे वे लोग से जो कदे इसका जुठा खाया करते बोलना को दूर की बात कदे नाट तक निखाया करते और आज बरी पंचायत में बिरान माटी हो रही से किस्ते केंदा सुपता करनाली खुद की छोरी से रहे किस्ते केंदा सुपता करनाली खुद की छोरी से रहे वाय छोरी से जिसके केंदे यो पल में पुद की पुगाया करता यह मासूम सी दिखानाली खोरी आज सब की में उजाड़गी बचपन में मुच्छा ते खेलनाली खोरी आज उन्हें जटताई पाड़गी ते रहे छोरा बोला ताव क्यों इतना पट कर लिया से सार्य इतने नहीं क्यों गात का हट गर लिया से ताव सुथा बरी पंचायत में सब क्याने लखाया पर कोई भी उसका हिमाती नहीं पाया पर कोई भी उसका हिमाती नहीं पाया, तो थड़ा हो क्या बोला, रे क्यूप कर सबर कर लिए, इस ते आच्छा तो मैं कुए के मैं पड़ मर लिए, रे ब्यात है तीन दिन पहले जिसकी छोरी चली जासे, रे ब्यात है तीन दिन पहले जिसकी छोरी चली जासे, बरे बजार में उसकी पगड़ी उचली जासे, रे के छोरी आने लोग इससे दिन खाकतर चाँ ऐसे, रे के छोरी आने लोग इससे दिन खाकतर चाँ ऐसे, शाने सेवे लोग जो छोरी ने पेट में मरवा दे वैस है, जै मैं भी अपनी छोरी ने पेट में मरवा देता, तो आज मनने यो दिन कद्दे नहीं देखना पड़ता, रे वे के छोरी हुई जो अपने बाप की पगड़ी बिरान माट्टी करदे, और सारे गाउं की चोगर दुन्या हसी करवा दे रे वे के छोरी है, जो अपने बाप की पगड़ी की बिरान माट्टी करवा दे और चोगर दुन्या सारे गाउं की हसी करवा दे वे ना सुर्ते नूरामपड का बाप बोल्या, अर खंगार से वेपना सुखा गड़ा खोल यह ना सुखते यो मामला पेट में मारते नहीं मरा करता यो मामला पेट में मारे तन नहीं दुक्या करता मुर्दे के बाल पाड़े तैक तबे उसका वजन नहीं दुक्या करता रहया अपनी ए गलती से हम इनते सही नहीं सिखा पाए सही सुन्सकारों की रहा नहीं दिखा पाए हम इंतने सही संस्कारों की रहा नहीं दिखा पाए रह एक लास है तो के हो या मैं घर में नहीं बढ़ें दूँगा राम खड़ा नूश्चोरी नहीं बालने नहीं खड़ा होन दूँगा सुथ्ता बोला रह इतने मेंने क्यूप कर सालू मेरे तो जद सबर आओगा जद तर अचोरा मर जागा प्रेवे घराय रिस्तेदार उनके मैं के मूँ दिखाऊंगा जिस दिन मन्य थागे मैं दोन्माने सूड़ी पर चड़ाऊंगा ठाई मैं चारो तरफ सूशा सुप थे बरी पंचाय चुक थे शुक्ता बोला, रे सुन लो जै कोई छोरी सुनती हो, अपने बाप की इज़त में रे रे मटी करन के सपने बुनती हो, रे सुन लो, जै कोई छोरी सुनती हो, अपने बाप की इज़त में रे रे मटी करन के सपने बुनती हो, ए जित्ते जी अपनी खुशियां में आग ना लगई हो, अपने बाप की पगड़ी के कदे दाग ना लगई हो, नू बढ़बढाता, ता उसुर्ता अपने गरा के निचाल पड़या, अर उसकी आबाद सुनके सारे का कारजा हाल पड़या, आगले बखत सुर्ता सारे गाउं की हस्ती खागया, ताउ सुर्ता गरा जांदे ही, रत्ते में हस्ती खागया, ताउ सुर्ता गरा जाते ही, रत्ते में खास्ती खागया, बिचारा सुर्ता बस कितने में ही सार गया, आज एक बाप हो, अपनी बेक्टी तहार गया, रहो अपनी बेक्टी तहार गया, जन्यवादा. झाल कोसेैं संस्ती ओरा जुड्ता बागया, जन्यवादा ठित्ते में हिल्सका ही,ẹre, जन्यवादा कितने में तो ही, झाल कितना बढ़केंग्टी खांफे , आज हो कितने में, रितै chess लंचते वynnशेने。